हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है the Bharat talks पे। जैसा कि आपको सबको पता है कि यहाँ पे jitendra narayan singh tyagi के बाद में यहाँ पे yati narsinghanand saraswati जी उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अब सबसे बड़े सवाल है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि एकाएक बिना किसी नोटिस के और यहाँ पे गिरफ्तार कर लिया। सबसे पहले बात करते हैं wasim rizvi की, जिन्होंने यहाँ पे सनातन धर्म अपना लिया और यहाँ पे jitendra narayan singh tyagi यहाँ पे बन गए। क्या यहाँ पे सनातन अपनाने से पहले उनको कभी गिरफ्तार किया गया? उनके खिलाफ एफआईआर पहले से काफ़ी सारी चल रही थी, उन्होंने बहुत कुछ बोला था, लेकिन तब उनके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। जैसे उन्होंने सनातन में आ गए उसके बाद में पुलिस ने यहाँ पे उनको कार्रवाई की, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और मैं आपको बता दूं, गिरफ्तार करने के बाद में जब जना-, जमानत के लिए यहाँ पे अर्जी लगाई गई तो उसको भी खारिज कर दिया गया, उसको भी जमानत याचिका भी खारिज कर दी पूरी तरह से। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो yati narsinghanand saraswati जी है उनकी गिरफ्तारी क्यों हुई। आपके मन में भी सवाल होगा आखिर ऐसा क्या रीजन है, तो ये वे वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से यहाँ पे सवाल किया गया, पूछा गया कि पुलिस वालों से आखिर यहाँ पे लेकर क्यों जा रहे हो, क्या ऐसा रीजन है, बता के तो जाओ। उसके बाद में यहाँ पे जवाब देखने को मिला। यहाँ पे मीडिया ने जब पूछा कि yati narsinghanand saraswati की गिरफ्तारी क्यों हुई है, तो सीओ सिटी Haridwar शेखर चंद सुयाल ने यह बताया कि एक कोतवाली में जो मुकदमा था उसमें वे अभियुक्त थे, उनको गिरफ्तार किया गया। उन पर दो तीन मुकदमे और चल रहे थे, लगातार उनका ऑफेंस रिपीट हो रहा था, इसलिए उनकी गिरफ्तारी हुई है। मीडिया ने जब उनसे पूछा क्या हेट स्पीच में इनकी कोई गिरफ्तारी हुई है, इस पर सीओ सिटी कहने लगे अभी के लिए बस इतना ही, thank you. इसके बाद में मीडिया ने जब उनसे पूछा कि धारा ही बता दीजिए, क्या किसी महिला से जुड़ी किसी धारा में गिरफ्तार किया गया है, इस पे सीओ सिटी ने कहा कि धारा मैंने आपको बता दिया है, तीसरा मुकदमा जो था जिसमें महिलाओं के खिलाफ कुछ टिप्पणी थी, उस आधार पर उनकी अरेस्टिंग हुई है। कहा जा रहा है कि ये गिरफ्तारियां उत्तराखंड सरकार को सुप्रीम कोर्ट के तरफ से भेजे गए नोटिस के बाद में हुई है। अब आप पहले देख लीजिए, पहले कालीचरण महाराज यहाँ पे उनकी गिरफ्तारी, फिर यहाँ पे jitendra narayan singh tyagi की, और अब यहाँ पे yati narsinghanand saraswati जी की। और अब तरह तरह से यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे ट्विटर पे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है सब पे यहाँ पे समर्थन देखने को मिल रहा है। सब यहाँ पे अपनी आवाज़ यहाँ पे उठाने का एक तरह से यहाँ पे सजा दे रहे हैं कि यहाँ पे आवाज़ उठाई इस वजह से सजा दी। अगर ऐसा नहीं है तो फिर यहाँ पे इतने सारे हैं, चाहे से ओवैसी की बात करें, इसके अलावा इतने सारे ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे जहर उगलते हैं देश के लिए, जिस देश का खाते हैं उसी के खिलाफ जहर उगलते हैं, पूरी तरह से टुकड़े टुकड़े करने की बात करते हैं। किस तरह से खालिस्तानी समर्थक है इतने सारे भरे हुए, उनका क्या हुआ, कोई उनको सजा नहीं मिली, कोई गिरफ्तारियां नहीं हुई। खैर आपका क्या कहना है इसके बारे में आप नीचे कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें, सभी तक पहुंचे। ज़्यादा से पहले काम जरूर कर दे, चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, पास में जो घंटे का निशान है उसको जरूर दबा दे ताकि ना हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।